Good morning everyone. और Ssc के एग्ज़ाम और बिहार टीचर्स का एग्ज़ाम दोनों को देखते हुए टारगेट दोनों को मैंने लिया है कि जो क्वेश्चन इन एग्ज़ाम से पूछे जाएँगे उस टाइप से और किसी खास चैप्टर से नहीं है, मिक्स क्वेश्चन लेकर जो मेरा प्लानिंग है कि कुछ दिन के बाद आप लोगों को लाइव मैं कर दूँगा, लाइव क्लास में, और आप वहाँ से कमेंट कर सकते हो, आप उसका रिप्लाई कर सकते हो, क्वेश्चन सॉल्व करोगे और मेरे पास आंसर आएगा तो सब, तो कुछ दिन के बाद से मैं वो कर दूंगा। बट अभी स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। तो टीचर का एग्ज़ाम देना है तो वो लोग भी मत घबराना, अलग से maths का क्वेश्चन नहीं पढ़ना पड़ेगा, जो मैं पढ़ाऊंगा एग्ज़ाम में क्वेश्चन वही आएगा। Ssc के एग्ज़ाम में भी चाहे वो आप एमटीएस दे रहे हो, चाहे वो आप सीएचएसएल का तो अभी नहीं, सीजीएल, तो सब में वही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इवन railway में भी वही क्वेश्चन। इसलिए आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, हम एक बार में कहें कि क्वेश्चंस फॉर ऑल एग्जाम्स, सारे एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो आज हम लोग आ, कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं और पहला क्वेश्चन उसमें है ये मार्क्स वाला। क्या है question? In an examination a student score four marks for every correct answer and loses one marks for every wrong answer. यानी प्रत्येक सही के लिए कितना मार्क्स मिल रहा है? चार, और प्रत्येक गलत के लिए उसका एक मार्क्स डिडक्ट हो जा रहा है। मतलब आप जो एग्जाम देते हो निगेटिव मार्किंग रहता है, रहता है ना, तो सही हो गया तो चार और गलत हो गया तो एक। आपको क्या सोचना है कि if he attempts all 75 question, exam 75 question का था और जो लड़का है वो 75 का 75 उसने जवाब दे दिया। ऐसे ही सोचो, अगर मेरा सब सही होता और एक क्वेश्चन चार मार्क्स का है तो हम लोगों को कितना मार्क्स मिलता? तो 75 गुना चार, 300 मार्क्स हमको मिलता। तो 75 इंटू फोर, तो देखें इफ ऑल आर करेक्ट, यदि सभी सही होता, सब ध्यान से देखना, ये सब लिखने की आवश्यकता नहीं है एग्जाम में, ये आपको समझने के लिए मैं बता रहा हूं कि अगर मेरा सारा क्वेश्चन सही होगा तो 75 क्वेश्चन है गुना चार, हमको 300 मार्क्स मिलता, मिलता ना। 75 गुना चार, हर एक क्वेश्चन पे चार मार्क्स है, तो 75 क्वेश्चन सही होता तो 300 मार्क्स मिलता। लेकिन आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि if he attempts all 75 and secure 125, मतलब उसने तो सभी 75 क्वेश्चन का जवाब दिया, और उसको मिला कितना? 125 मार्क्स। मतलब मिलना था कितना? 300 और मिला कितना? 125। तो मिला, ऐसे लिख दें, ही गॉट यानी उसे मिला, मिला कितना? 125। तो अगर हम ऐसे कहें कि उसको कितना नहीं मिला, तो इसमें से ये घटा दिया 175 मार्क्स नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? गलत कर दिया होगा, निगेटिव मार्किंग होगा। एक गलत पे ये 4 नंबर गलत कर दिए तो जो 4 आपको मिलना था वो नहीं मिला। सोचो, गलत हो गया तो जो 4 मिलना था वो मिला नहीं मिला। आ एक तुम्हारा कट भी गया, तो कितना कटा? 4 और 1 5 नंबर का आपको लॉस हुआ एक गलत पे। मतलब सोचो, वो अगर सही होता, फिर से सोचो, अगर वो सही होता तो 4 नंबर मिलता, लेकिन सही नहीं हुआ तो वो 4 नंबर हमको नहीं मिला, और साथ ही साथ एक मार्क्स डिडक्ट हुआ, यानी एक गलत पर, एक गलत अगर वो कर रहा है तो 4 जोड़ 1 कितने मार्क्स का लॉस है? 5 मार्क्स, 5 मार्क्स लेस। तो नंबर ऑफ रॉन्ग, क्योंकि 175 लेस है, एक पर ना तुमको 5 नंबर कम मिलेगा, तो 175 नंबर ऑफ रॉन्ग 175 कितने से भाग देंगे? 5 से। कितना आ गया? 35। कितना आया? 35। यानी नंबर ऑफ रॉन्ग 35 गलत है, टोटल 75 था, 35 गलत है, तो सही कितना होगा? तो सही आप करोगे सर 75 में से 35 घटा दीजिए और ये 40। यानी हम चाहे तो क्वेश्चन में पेन हम लोग नहीं लगाएँ तो कैसे पढ़ेंगे? अगर 75 सही होता तो 75 गुना 4 300 मिलता, मिला 125, मतलब 175 नहीं मिला। एक गलत पे 4 नंबर जो मिलना था वो नहीं मिला, प्लस एक 5 का लॉस, तो 175 लॉस, 175 बटा 5 यानी 35 गलत होगा। तो सही कितना? तो टोटल 75 में से 35 घटा दिया 40। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन है ये एलिगेशन, ध्यान देना, बहुत important question, allegation. In what ratio must 25% of alcohol be mix with 50% of alcohol? कह रहा है 25% अल्कोहल जो है किस रेशियो में मिलाया जाए?
मिलाना है एक में, मतलब दो ड्रिंक है, एक में अल्कोहल की मात्रा कितना है 25, आ, एक में बहुत हार्ड है कितना 50, मतलब एक थम्स अप है और एक कोका कोला में 50% होगा। समझ में आ रहा है? और हमको ये बहुत सॉफ्ट है और ये बहुत हार्ड है, तो क्या करना, हम चाह रहे हैं बीच का बनाना, तो इसमें से कुछ और इसमें से कुछ मिलाएंगे ना तो आके बीच का बनेगा। तो क्या कर रहा है, हमको 40% स्ट्रेंथ वाला चाहिए। 40% स्ट्रेंथ अल्कोहल का मिश्रण प्राप्त करने के लिए 25% अल्कोहल को 50% अल्कोहल के साथ किस अनुपात में मिलाना है। समझ में आ रहा है? दो तरह का लिक्विड है, हमको मान लो तुम्हारे दुकान में दो तरह का लिक्विड है, एक 25% और एक 50%। कोई आ रहा है कस्टमर कह रहा है भाई हमको 40% वाला चाहिए, दिन भर वो आपके दुकान पे 40% वाला आ रहा है। अब आप सर पकड़ के, आपके पास ये मेरिट नहीं है तो सर पकड़ के बैठे हुए 25% है, ये 50% है, कैसे हम 40 बनाए? तो क्या करेंगे, किस रेशियो दोनों को मिला देंगे, तो क्या आधा आधा मिला दें, इसको ज्यादा इसको कम, किस रेशियो में मिलाए, ये क्वेश्चन बन रहा है। क्लियर? तो अब हम लोग क्या पढ़ते हैं कि 40% स्ट्रेंथ अल्कोहल का मिश्रण प्राप्त करने के लिए 25% अल्कोहल को 50% अल्कोहल के साथ किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए। पहला कितना था 25%, दूसरा कितना है 50%, और जो मिक्सचर है वो कितना 40%। अब आप बताओ, इसको पता है बीच में रखते हैं, और ऐसे भी ये देखना एक से बड़ा और एक से छोटा होगा। 50 से 40 घटा दो 10, पच, इधर से ये घटा दो 15, तो रेशियो कितने का हो गया, टू इज टू थ्री का हो गया। शायद सबों को अच्छे से समझ में आ रहा है, तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, जो लोग जवाब दे पाओगे सही सही इस मंथ का, इस मंथ का नहीं कहें, एक साल का पूरा आज तक के डेट का, यानी जून तक का करंट अफेयर्स वन लाइनर, चाहे आप इंग्लिश में चाहो या हिंदी में, जो किरण पब्लिकेशन का है अभी मिलेगा। इसलिए पूरे एनर्जेटिक हो करके और जवाब देने की कोशिश करना। 60 रुपीज प्राइस है। आपने अगर मैक्सिमम का जवाब दिया तो आपको वो मैगजीन मिलेगा। क्लियर? तो देखें, राम के व्यय और बचत का अनुपात फाइव इज टू थ्री है। अच्छा, हम लोग जानते हैं कि व्यय में बचत को जो व्यय और बचत यानी एक्सपेंडिचर और सेविंग, एक्सपेंडिचर में सेविंग ऐड करोगे तो क्या मिल जाएगा? इनकम। हम अपने इनकम का कुछ पार्ट खर्च करते हैं और कुछ भाग बचाते हैं। तो जहां भी इनकम एक्सपेंडिचर का क्वेश्चन हो ना, समझ जाना कि इसको सबसे आसान तरीका जो मैं अभी बताऊंगा उस मेथड से बना देना, ठीक है। ना कोई फॉर्मूला, ना कुछ रटना है, ना लेंदी कैलकुलेशन। तो देखिए कैसे करेंगे। अब बताओ कि ऐसे लिख दें हम लोग क्या कि expenditure plus saving is equal to income, expenditure plus saving is equal to income. अब देखिए एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना है, ये है पांच और ये है तीन और टोटल इनकम क्या हो गया तो आठ। आप रेशियो वाले को ही जोड़ दो, पांच तीन और दोनों का टोटल आठ। अब देखिए क्या कह रहा है कि उसकी आय में बारह परसेंट और व्यय में पंद्रह परसेंट की वृद्धि होती है, यानी इनकम ये कितने परसेंट से? ट्वेल्व परसेंट। ऐसे केवल लिखेंगे ट्वेल्व परसेंट भी मत लिखो, ये भी नहीं कि एक सौ बारह परसेंट। देखो लॉ होता है, मैं वो नहीं सिखा रहा कि एक सौ बारह बटा सौ, हम लोग ये लिख रहे हैं कि केवल बारह। तो इनकम बढ़ा कितना? बारह, और व्यय पंद्रह परसेंट यानी पांच गुना पंद्रह, तो ये सेविंग तीन गुना करा। सेविंग कितने से बढ़ेगा? अब याद रखना बढ़ेगा या घटेगा, हम लोग ये अगर सॉल्व करेंगे x का वैल्यू अगर माइनस में आ गया तो घटेगा, x का वैल्यू प्लस में आ गया तो बढ़ेगा। और सीधा ये परसेंटेज है, अंडरस्टूड है, उतना बड़ा नहीं लिखेंगे। तो बताओ क्या आ, ये पंद्रह पचे पचहत्तर और प्लस ये तीन एक्स बराबर बारह अठे छियानवे, ये इधर आएगा तो कितना ट्वेंटी वन, तो तीन एक्स बराबर ट्वेंटी वन, तो एक्स बराबर सेवन, थ्री एक्स बराबर ट्वेंटी वन, तो एक्स बराबर, यानी उसका सेविंग कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? सात। देखें है, समझ में आ रहा है? ऐसे क्वेश्चंस अगर आप मिक्स्ड बनाओगे डेली तो बहुत काम करेगा। समझ में आ रहा है? आपका इस बैच का फी लगेगा, बट जो मैक्सिमम उसको शेयर करो ना, अगर लाइक करो, कमेंट्स करो तो पैसा नहीं लगेगा। दोनों ऑप्शन आपके। और जो सबसे कम करेगा।
उसको उतना ही फी लगेगा, ठीक है, क्योंकि तुम लोग कंजूस भी हो ना, हम इसीलिए वो तो, अ, नीतीश ने जबरदस्ती शुरू कराया, सर ऐसा एक बैच हम लोग को दीजिए ना, हम लोग को बहुत फायदा होगा। वो जबरदस्ती मैं नहीं शुरू करना चाह रहा था, लेकिन वो पूरा लगा हुआ था कि नहीं ऐसे और ऐसे क्वेश्चंस बताइए जो एग्जाम में आएगा ही। और सर आप बता रहे हैं तो हम अभी भी वो, अ, एम टी एस का एग्जाम दे के आया है, बहुत अच्छा maths नहीं तो भी 20 में 18 बना के आया है। कहा कि सर क्वेश्चन बन रहा था, तो एम टी एस का दे के आया हो, 20 में 18 वो बनाया, कहा कि बन रहा था सर। और जब सर बन रहा है तो आप अगर एक बार मिक्स सेट का प्रैक्टिस करा देंगे ना एक आध महीना लगातार, तो सर हम लोग कोई भी एग्जाम को निकाल पाएंगे। कहे चलो ठीक है, इसी कारण से बैठ के मैं भी काम कर रहा था, मेरे पास तो जानते हो हैंड्स नहीं है, मेरा हैंड्स तुम ही लोग हो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Population of a town increase by 5% every year. प्रत्येक वर्ष एक शहर का की जनसंख्या प्रत्येक वर्ष 5% से बढ़ती है। इफ द प्रेजेंट पॉपुलेशन, आज का जो पॉपुलेशन है वो 9261 है, तो पॉपुलेशन 3 इयर्स अगो वाज, मतलब पहले क्या था वो पूछ रहा है। आज 9261 है तो पहले कितना था, और कस्बा है तो पहले क्या था, ऐसे मान लें कि पहले एक्स था, पहले क्या था। अच्छा 5% बढ़ रहा है तो आप चाहो तो ऐसे लिख दो 105/100, या मन में ही 21/20, देखो ना 5 से काटोगे तो 21/20। थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट करना पड़ेगा। 5% वृद्धि तो ऐसे लिखते जब एक जोड़ पांच बटा सौ, ऐसे नहीं लिखेंगे, ये 105/100, ये भी कोशिश करना है अवॉइड करने का, क्योंकि एग्जाम में अभी देखो ना आरआरबी 45 मिनट 80 क्वेश्चन, 45 में 5 मिनट साइड कर दो तो 40 मिनट में 80 क्वेश्चन maths और रीजनिंग निकाल लो, यानी केवल स्पीड की बात की जाती है। तो हम लोग एक दो तीन चीज को ध्यान में रखना, बहुत बड़ा क्वेश्चन नजर आया हमसे बनेगा तो भी छोड़ देना है, क्योंकि वो एक बनाओगे तो 4 पांच छूटेगा। तो हम लोग क्या देखें यहाँ, इतना बड़ा नहीं लिखते, वैसे इंटू एक सौ पांच बटा सौ इंटू एक सौ पांच बटा सौ। ध्यान दो, पहले वाला पहले लिखते हैं, अब बाद वाला बाद में लिखते हैं। इसका CONCEPT यही, जनसंख्या का कोई क्वेश्चन हो ना, पहले वाला पहले लिखोगे, या तो पहले वाला दिया रहेगा या पहले वाला निकालने को कहेगा। तो पहले वाला कहाँ लिखेंगे? पहले, और बाद वाला बाद में। तो x गुना एक सौ पाँच बट्टा सौ गुना एक सौ पाँच बट्टा सौ गुना और इतना बराबर है नाइन टू सिक्स वन। लेकिन याद रखना, ये तो मैंने बताया आपके CONCEPT के लिए, क्या इतना बड़ा लिख के बनाएंगे? नहीं। एग्जाम में कैसे बनाते? तो एक कस्बे की आबादी में, फिर से पढ़ रहे हैं, ध्यान देना, एक कस्बे की आबादी में हर साल पाँच परसेंट की वृद्धि होती है। यदि वर्तमान मालूम है तो तीन वर्ष पहले क्या थी? कुछ नहीं, तीन वर्ष पहले क्या थी? तो चलो x into twenty one by twenty, क्योंकि पाँच परसेंट मतलब इक्कीस बटा बीस, into twenty one by twenty into twenty one by twenty, और ये बराबर है नाइन टू सिक्स वन। बताओ, आपको अगर इक्कीस का क्यूब याद है तो सीधा कट गया, क्योंकि ये तो इक्कीस का क्यूब है, तो x बराबर आठ हजार। कोई प्रॉब्लम? क्यूब याद है? क्यूब को याद क्यों सर रटवाते हैं कि आप तीस तक क्यूब रट जाओ, स्क्वायर पचास तक रट जाओ, क्योंकि ये सब आपके स्पीड को बढ़ाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A sum of money lent out at SI amount to rupees seven twenty. SI पर है, किस चीज पे है? साधारण ब्याज पे। अमाउंट टू रुपीज सेवन ट्वेंटी कह रहा है सात सौ बीस हो जा रहा है दो वर्ष में। कोई धन साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष में सात सौ बीस हो जाता है और पांच वर्ष में एक हजार बीस हो जा रहा है। अच्छे से देखेंगे, साधारण ब्याज पर दो वर्ष बाद सात सौ बीस और पांच वर्ष बाद डिफरेंस नजर आ रहा है। ये पांच वर्ष है, ये दो वर्ष है, दोनों का अंतर कितना? तीन वर्ष। तीन वर्ष का ब्याज होगा वो, क्योंकि पीपी कट जाता है। तीन वर्ष का ब्याज तो दस सौ बीस में से सात सौ बीस घटा दो, कितना? तीन सौ। ऐसे लिखते हैं फाइव माइनस टू यानी थ्री, तीन वर्ष का ब्याज, तीन वर्ष का ब्याज क्या होगा? तो दस सौ बीस माइनस सात सौ बीस दैट इज तीन सौ। अगर तीन वर्ष का हो तीन सौ तो एक वर्ष का एक सौ। अब ये जो है ना, साधारण दो वर्ष में सात सौ बीस, ध्यान देना, दो वर्ष में सात सौ बीस यानी दो वर्ष का ब्याज है, एक वर्ष का ब्याज एक सौ, तो दो वर्ष का ब्याज दो सौ। तो अगर क्वेश्चन करा नहीं मूलधन बताओ तो सात सौ बीस से दो सौ घटा दीजिए, 520। तो मूलधन यानी प्रिंसिपल इज इक्वल टू 720 माइनस 200, यानी आंसर कितना? 520। आंसर मिला, टिक लगाओ। समझ में अच्छे से आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं? तो अगला क्वेश्चन पहले हम लोग देखें, उसके बाद फिर सोचेंगे क्या कह रहा है। 200 litre of a mixture contains milk and water in the ratio 17:3। 200 लीटर में 17 और 3 का रेशियो है, तो 17 और 3 का है तो आप बांट सकते हो। देखो कुछ लोग तो पढ़ने के साथ सोच लिए 17 और 3 बीस एक्स बराबर 200, तो एक्स बराबर 10, तो ये 17 एक्स है मतलब 170 और ये 3 एक्स है मतलब 30। क्लियर? पहला नाम मिल्क है, पहला नाम मिल्क है तो मिल्क 170 और दूसरा नाम वाटर है तो वाटर 30। अब क्या कर रहा है, the ratio of milk to water in the resulting mixture become this. उसके पहले क्या है, after the addition of some more milk, यानी कुछ और दूध मिला दिया गया। तो सबसे पहले देखें कि ये जो 200 लीटर था इसमें आपका रेशियो क्या था, 17 और 3 का। ये क्या है, मिल्क, और ये क्या है, वाटर। तो मिल्क और वाटर का रेशियो 17 और 3 है। हम लोग क्या करें, मिल्क अगर निकालते हो तो ऐसे निकालो, सत्रह बटा बीस इंटू दो सौ यानी 170 लीटर दूध है। तो पानी कितना लीटर, तो सर 200 में से 170 हटा दिया तो 30 लीटर। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ऐसे लिख, और ये लिख करके नहीं प्रैक्टिस करना है, ये सब लग रहा था क्या, देखकर हम लोग बोल सकते हैं। तो मिल्क और वाटर, मिल्क कितना है 170 और पानी कितना 30। कुछ दूध मिलाने के बाद क्या मिला रहे हो, मिल्क। लो मिल्क में प्लस के कर देते हैं। देखो नाम मिल्क ऊपर है, अगर पानी मिलाता तो पानी में प्लस के करते हैं। ये मिल्क मिला रहा है तो मिल्क में प्लस के, और ये रेशियो सात बटा एक, ये रेशियो सात बटा एक। कुछ ही लोग का आंसर आप लोग का देख रहे बना रहे हो, लेकिन आगे आगे आंसर नहीं बता रहे हो। मतलब जो गिफ्ट मैं देना चाह रहा हूं शायद आप लोग उस लायक नहीं हो। बताओ 7 और 1, कुछ लोग जल्दी से देखो, ऐसे देखना क्रॉस, 30 गुना 7, 210 से 170 घटा दो 40, के बराबर कितना 40 लीटर। नजर आ रहा है क्या?
समझ में आ रहा है? तो अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। ये ट्रिगो का क्वेश्चन है और हम लोग क्या जानते हैं, sine 90 minus theta cos theta, cos 90 minus theta sine theta, tan 90 minus theta cot theta, cot 90 minus theta tan. अगर कभी क्वेश्चन ऐसा हो कि एक भाई इस पार और एक बहन उस पार, खोज लो कि इस दोनों के पापा मम्मी तो एक ही होंगे, नहीं तो एक तरफ टेन और एक तरफ कॉट, तो एक ही घर का है, तुरंत उसको टेन बना लो या कॉट बना लो। तो इधर ये क्वेश्चन क्या कर रहा है, tan this is equal to this where this and this are acute angle. तो बताओ tan two Q plus forty five बराबर इसको लिख दे tan 90 minus theta 90 minus three Q, ये भी टेन वो भी टेन, तो क्या होगा टेन टेन कैंसिल। तो अब क्या करेंगे, अब तो निकल गया कि सर ये माइनस तीन क्यू इधर ले आइए, पांच क्यू बराबर नब्बे में से पैंतालीस घट गया पैंतालीस डिग्री, तो क्यू बराबर नाइन डिग्री, तो कौन सा आंसर होगा, बी। समझ में आ रहा है? ट्रिगो बहुत आसान होता है, maths का इजीएस्ट पार्ट, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया है तो। अब देखें एक नियमित बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग 1080 है। नियमित बहुभुज है, आंतरिक कोणों का योग 1080 है। अच्छा बताओ, एन बहुभुज के, बहुभुज मतलब जानते हो ना, बहुत भुजा से घिरा हुआ क्षेत्र, अब कितना चे-, गे-, गे-, अ, साइड है नहीं पता। एन बहुभुज के अंतः कोणों का योग, अंतः कोणों का योग क्या होता है ये, तो ये होता है two N minus four into ninety degree.
या एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री। अब बताओ ये मान दिया हुआ है, तो चलो जब यही लिखते हैं तो इंटू नाइन्टी बराबर one zero eight zero, zero zero नौ से ये बारह बार में। अब बताओ दो एन बराबर माइनस चार उधर जाएगा सोलह, तो एन बराबर आठ, एन बराबर आठ, यानी भुजाओं की संख्या बी, भुजाओं की संख्या आठ। क्लियर? तो ये पॉलीगॉन का क्वेश्चन था, समझ में आ गया होगा किसी भी पॉलीगॉन का, जैसे त्रिभुज का पूछता। और पता है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक और फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या उसी से कॉमन लेते हैं, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री और ये बराबर दस सौ अस्सी है। अब बताओ अठारह से कितने बार में, तो एन बराबर, इधर माइनस टू है तो एन बराबर एट। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। A certain number of person can complete a piece of work in पचपन दिन, यानी कुछ आदमियों का समूह है वो किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, पचपन दिन में। If there were six person more, अगर छह आदमी और होते तो काम ग्यारह दिन कम में समाप्त हो जाता, यानी पहले समाप्त होता। कब? तो एक CONCEPT होता है M one D one M two D two. In fact आपको ये रटा हुआ होना चाहिए एम डी एच, एम डी एच, असली मसाले सच सच, एम डी एच। लेकिन तुम लोग तो एवरेस्ट न खाते हो, गड़बड़ तो ये है, तो कैसे इसका क्वेश्चन बनेगा? तो आप क्या कर रहा है, यदि एक निश्चित संख्या में व्यक्ति, निश्चित संख्या में व्यक्ति, निश्चित संख्या में कितने व्यक्ति हैं, तो निश्चित संख्या में एक्स व्यक्ति एक कार्य को कितने दिन में पूरा कर रहे हैं, पचपन दिन में, एक्स गुना पचपन।
यदि छह व्यक्ति अधिक होते तो x plus six लिखते। बताओ, पहले अगर व्यक्ति x था तो पचपन दिन, अगर छह आदमी बढ़ गए तो x plus छह, तो कह रहा है ग्यारह दिन कम लगता, मतलब चौवालीस दिन लगता। पचपन से ग्यारह घटा दिया। अब बोर्ड पे देखना, इलेवन फाइव जा और इलेवन फोर जा, यानी फाइव एक्स बराबर फोर एक्स प्लस ट्वेंटी फोर, तो एक्स बराबर कितना, चौबीस। कहीं भटकना नहीं है, जितना क्वेश्चन बताते जाएं, क्लास का क्वेश्चन हो जाए, बाकी जो हम बता रहे हैं बस उतना को देखना। समय आने पर सबका पीडीएफ भी दे देंगे, उन नई क्वेश्चंस को देखना है। एग्जाम जाके दो, देखना सारे क्वेश्चंस बनेंगे। आलतू फालतू का जो क्वेश्चन इधर उधर का रहेगा उसको नहीं देखना है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखें, ये ट्रेन का क्वेश्चन है और शायद आज का लास्ट क्वेश्चन भी है। क्या कह रहा है? A train 240 metre long crosses a man walking along the line in opposite direction. हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि स्पीड बराबर डिस्टेंस बाय टाइम, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। मैं उन्हीं फॉर्मूला का यूज करता हूं जो हम लोग बचपन से पढ़ रहे हैं, बहुत ज्यादा नया फॉर्मूला नहीं। अब अगर दो स्पीड हो तो रिलेटिव स्पीड, रिलेटिव यानी दोनों को एक साथ बनाओ, डायरेक्शन अपोजिट है तो प्लस कर दो और डायरेक्शन सेम है तो माइनस कर दो। तो कह रहा है 240 मीटर लंबी एक ट्रेन 10 सेकंड में तीन की चाल से विपरीत दिशा में चल रहे एक व्यक्ति को पार कर रहा है। व्यक्ति का स्पीड है तीन, ट्रेन का स्पीड नहीं मालूम। तो हम लोग क्या करें, ट्रेन का स्पीड x ले लिया और प्लस थ्री कर दिया। सोचो, माना कि ट्रेन का स्पीड कितना, x, और अपोजिट डायरेक्शन है इसलिए साइन प्लस, और मैन का तीन। अब ये बराबर 240 10 सेकेंड में बाई टेन, ये मीटर ये सेकेंड। ध्यान देना, ये था किलोमीटर पर आवर, स्पीड ऑफ ट्रेन हम लोग ले ले, स्पीड ऑफ ट्रेन कितना, एक्स किलोमीटर पर आवर, ये ले लिया। तो बताओ स्पीड डिस्टेंस बाई टाइम होता है एक्स प्लस थ्री दो सौ चालीस बटा दस, और किलोमीटर पर आवर में लाना है तो अठारह बटा पाँच किलोमीटर पर आवर। एक जाति का बनाना ही पड़ेगा, ये किलोमीटर पर आवर है, के एम पर आवर। तो बताओ ये अब कैंसिल, जीरो जीरो, तो एक्स प्लस थ्री बराबर अठारह चौका बहत्तर, अठारह दूना छत्तीस, सात तैंतालीस बटा पाँच। तो x बराबर, पहले इसको भाग दे देते हैं, दो दूनी चार छः आठ, एटी सिक्स पॉइंट फोर। तो x बराबर eighty six point four minus ये प्लस उधर जाएगा थ्री, यानी eighty three point four kilometre per hour. देखो तो आंसर है। तो इस ढंग से हम लोग मिक्स क्वेश्चन का आज पहला सेट खत्म करते हैं। अगले दिन से फिर यानी कल के क्लास में फिर अगला मिक्स सेट का, अगर आप Ssc बिहार का जो टीचर्स वाला है, बीपीएससी या railway, इन सब एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छे से क्वेश्चन को नोट करो और सॉल्व करो, ठीक है। और जो टेक्निक बताया जा रहा है उन टेक्निक्स को फॉलो करो, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फॉर्मूला नहीं बताता। तो आज के क्लास को हम लोग यहीं रोकते हैं, ठीक है। शेयर करना मत भूलना, कमेंट्स सभी का होना चाहिए, ये ध्यान रखना। Thank you.